Hello everyone, welcome back to my channel. Friends, I am here again with a review video on Spin Mop. मैंने पहले भी एक SpinMop का review video आप सभी लोगों के साथ शेयर किया है। मेरे चैनल पे आप उसे चेकआउट कर सकते हैं। मैं लिंक उसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी और आई बटन पर भी दे दूंगी। तो बात कर लेते हैं इस SpinMop की। ये है फ्रॉम द ब्रांड SpotZero से। SpotZero भी काफ़ी अच्छी ब्रांड है, बट यहाँ पे एक चीज़ मैंने देखी है, packaging is fine, the product is delivered safely without any damage, but जो SpotZero ब्रांड का अपना जो कवर होता है ये उसके अंदर नहीं आया। जस्ट लाइक अमेजन का जो कार्टन होता है उसी के साथ आया है। यहाँ पे इन्होंने ये रॉड प्रोवाइड की हुई है, जो हैंडल होता है जिस पे आपको आगे जो ये मॉप हेड्स है उन्हें अटैच करना होता है, वो मैं आगे आपको वीडियो में दिखाऊंगी। It's a very simple process, इसका attachment everything is very simple. तो जो भी प्रोडक्ट्स इसके साथ, जो भी अटैचमेंट्स इसके साथ आई हैं, वो जैसे हर SpinMop के साथ आती है वैसे ही है, वही चार अटैचमेंट्स हैं। तो पहले इसे खोल लेते हैं। तो पैकेजिंग एवरीथिंग इज़ फाइन, बस वही है कि SpotZero का जो अपना जो कवर होता है वो नहीं दिया है। स्कॉच ब्राइट ब्रांड में उन्होंने अपना कवर दिया था। बात कर लेते हैं इसके कलर की। कलर बहुत ही सुंदर है, एक्वा ब्लू कलर है, बहुत ही प्यारा कलर है और प्लास्टिक की क्वालिटी भी बहुत अच्छी है, मुझे बहुत अच्छी लगी। यहाँ पे इन्होंने एक warranty card sort of provide किया हुआ है, uh, कुछ टर्म्स एंड कंडीशंस हैं and which you can read. आप इसे देख सकते हैं, चाहे तो स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा और आप इसे अच्छे से स्टडी कर लीजिएगा। प्लस यहाँ पे इन्होंने थोड़ा दिखाया है कि कैसे आपको जो मॉप हेड है, रॉड है, उसे किस तरह से लगाना है, कैसे यूज़ करना है, ऑल that. तो यहाँ पे इन्होंने दो Refills प्रोवाइड किए हुए हैं। ये मॉप हेड्स होते हैं जिन्हें उस रॉड में आगे लगाना होता है। प्लस ये जो हैंडल है ये भी काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, स्टर्डी है, ग्रिप काफ़ी अच्छी है, तो ये भी बहुत ही अच्छा है। सो ओवरऑल जो इसकी क्वालिटी है, everything is so good, I am happy with this. और जो व्हील है ना ये भी काफ़ी ब्रॉड है, जिससे कि इसका जो मूवमेंट है ना वो भी बहुत ही इजीली होता है विदाउट एनी एफर्ट। तो ये भी बहुत ही अच्छी बात है। प्लस यहाँ पे ना एक वाटर का आउटलेट प्रोवाइड किया होता है, तो इसको आप इजीली ऐसे खोल सकते हैं और यहाँ पे जो डर्टी वाटर है उसे आप यहाँ से ड्रेन कर सकते हैं, ड्रेन आउट कर सकते हैं। तो ये भी काफ़ी अच्छा अटैचमेंट है। So that is also good. आपको पानी को यहाँ से निकालना है। प्लस यहाँ पे ये जो बकेट दी हुई है, यहाँ पे दो बकेट्स दी होती हैं। एक ये वाली है जहाँ पे आपको स्पिन, जहाँ पे सॉरी आपको रिंस करना होता है, जैसे वॉशिंग मशीन में होता है ना, जो सेमी ऑटोमेटिक होती हैं जिनमें एक तरफ आपको रिंस करना होता है और एक तरफ आपको स्पिन करना कराना होता है। तो बस यहाँ पे भी ऐसे ही है, एक तरफ से रिंस है और यहाँ पे आपको स्पिन कराना है। तो यहाँ पे जैसे इन्होंने प्लास्टिक का दिया हुआ है ये जो स्पिन वाली बकेट है। तो अब बात कर लेते हैं इस रॉड की। इसका अटैचमेंट बहुत इजी है। तो यहाँ पे इन्होंने रिंग वाला एक पार्ट दिया होता है जिसको कि आपको ये जो मॉप हेड की प्लेट होती है, एक ये वाला पार्ट है जिसको कि आपको रॉड के साथ फिक्स करना है और इसको गोल गोल घुमाना है, तब तक घुमाते रहिएगा जब तक ये घूमना <laughs> बंद ना हो जाए। तो ये अच्छे से यहाँ पे फिक्स हो गया है। तो इस तरह से फिक्स करना है। उसके बाद ये जो मॉप हेड की प्लेट होती है, इसको यहाँ पे ये जो है ना, इसको आपको ऐसे सीधा कर लेना है, थोड़ा सा टाइट है <laughs> तो आराम से आप इसे कर लीजिएगा। तो यहाँ पे इस वाली जगह पे आपको कौन सा पार्ट लगाना है, जो ये वाइट वाला रिंग का पार्ट है ना, जो ब्लैक वाला था उसको तो वहाँ किया था हमने, जैसे मैंने आपको दिखाया था, और ये वाला जो रिंग वाला सा पार्ट होता है ना, इसको आपको यहाँ पे मॉप हेड की प्लेट पे लगाना है और वैसे ही घुमाते रहिएगा जब तक ये टाइटली फिक्स ना हो जाए, घूमना ना बंद हो जाए, तो तब तक आपको इसको घुमाना है। अब यहाँ पे जो ये मॉप हेड्स प्रोवाइड किए हुए हैं ना, दो मॉप हेड्स प्रोवाइड किए हुए हैं, काफ़ी अच्छी क्वालिटी है इनकी। बहुत ही मुझे इनकी फ़ाइबर की क्वालिटी बहुत ही सुपीरियर है। वाटर को बहुत ही अच्छे से एब्जॉर्ब कर लेते हैं और लिंट फ्री हैं और डर्ट को बहुत ही अच्छे से है ना एब्जॉर्ब कर लेते हैं। तो इनकी क्वालिटी बहुत अच्छी है। ये वॉशेबल भी होते हैं, आप इन्हें वॉशिंग मशीन में डाल दीजिएगा। जब ये बहुत ज़्यादा गंदे हो जाते हैं तो वॉशिंग मशीन में इजीली वॉश हो जाते हैं, तो आप उसमें वॉशिंग मशीन में डाल के इन्हें धो लीजिएगा। अब बात कर लेते हैं कि ये जो मॉप हेड्स हैं, ये जो पोछा है, मॉप है, इसको कैसे एडजस्ट करना है। आप चाहें तो हाथों की मदद से भी इसे फिक्स कर सकते हैं और या फिर आप इसे नीचे रख के इसके ऊपर इस तरह से इस प्लेट को रखेंगे एंड then आप इसके ऊपर खड़े होकर के इसको हल्के से वेरी जेंटली आप इसे इस तरह से प्रेस कर दीजिएगा। बहुत ही ज़ोर नहीं लगाना है, बहुत ही आसानी से फिक्स हो जाता है। बस आपको ध्यान रखना है कि अनलाइंड अच्छे से हो जाए, तो सारे पार्ट्स है ना अच्छे से फिक्स हो जाएं, मॉप हेड के और मॉप प्लेट के, ये दोनों अच्छे से फिक्स हो जाएं। It is very easy process. तो बस यहाँ पे अच्छे से फिक्स हो गया है, कोई कहीं से भी आ, ये ऐसे ऊपर नीचे नहीं होना चाहिए, प्रॉपर एकदम अलाइंड होना चाहिए। उसके बाद यहाँ पे इन्होंने हैंडल दिया हुआ है जिससे कि आप इसको बकेट को इजीली मूव कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे प्रोवाइड किया हुआ है एक डिस्पेंसर जिसमें कि आप अपने डिसइनफेक्टेंट या जो भी आप यूज़ करते हैं मॉपिंग के लिए उन्हें आप डाल सकते हैं। चाहे तो इसे यूज़ कर लीजिएगा, नहीं तो जो नॉर्मल प्रोसेस होता है आप सीधा ही ढक्कन से डालिए और उस बकेट में डिसइनफेक्टेंट डाल दीजिए। अब बारी आती है पानी डालने की। तो पानी का जो लेवल है ना उसका भी आपको ध्यान रखना होगा कि पानी का जो लेवल है ना उसको आपको बहुत ज़्यादा नहीं भरना है। तो जैसे कि ये जो ये जो स्पिन वाली बकेट होती है ना, इसके अंदर पानी नहीं दिखना चाहिए। इससे क्या होगा, क्योंकि जब आप स्पिनिंग करेंगे ना, अपने जो मॉप है उसकी जब स्पिनिंग करेंगे तो वो जो पानी है ना वहीं पे ही जो मॉप है उसी के अंदर वही अब्जॉर्ब करता रहेगा और वो ड्राई नहीं हो पाएगा। फिर आप पोछा अच्छे से नहीं लगा पाएंगे क्योंकि वो पानी जो है वहीं पे ही रहेगा। तो बस यहाँ पे अब डिसइनफेक्टेंट है, आप इस तरह से डालिएगा या फिर अलग से डाल लीजिएगा। बहुत ही सिंपल प्रोसेस है, बहुत ही इजीली हो जाता है एंड क्वालिटी मुझे बहुत ही अच्छी लगी है। तो अब आपको दूसरा यहाँ पे अटैचमेंट क्या दिया है, ये इस तरह का लॉक होता है, क्लिप दी होती है, जिससे कि आपको रिमूव मतलब इस क्लिप को हटाना बहुत ज़रूरी है, इसको ओपन करना बहुत ज़रूरी है, हटाना नहीं ओपन करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अगर आप इसे ओपन नहीं करेंगे ना तो ये मूव नहीं करेगा। तो स्पिनिंग के लिए तो मूवमेंट बहुत ज़्यादा ज़रूरी है ना, राउंड एंड राउंड घूमना चाहिए। तो इसके लिए आपको इसे ओपन करना पड़ेगा। ये लॉक है, प्लस ये फर्दर एक्सटेंड भी हो जाती है। जैसे आप इसे खोलेंगे ना तो you can see the height can be extended further as per your height, और आपकी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग है ना इसकी हाइट भी एक्सटेंड हो जाती है। तो आपके है ना अगर बहुत ज़्यादा नीचे अगर आपको पोछा लगाना है, मॉपिंग करनी है, तो आप इजीली इसकी हाइट को आगे बढ़ा करके भी पोछा इजीली लगा सकते हैं, आपकी बैक में कोई स्ट्रेन नहीं होगा। तो बस ध्यान इतना ही रखना है कि ये जो लॉक है ना इसे आपको ज़रूर खोल लेना है, जिससे कि इसकी जो मूवमेंट है मॉप की वो अच्छे से हो पाए। ये 360 डिग्री मूव कर सकता है, इसकी जो ये रॉड जो है ना ये 360 डिग्री मूव कर सकती है। तो इससे जो आपका मॉपिंग का प्रोसेस है ना वो बहुत ही इजीली हो जाता है और पोछा तो बस मज़े मज़े में लग जाता है। I can assure you बहुत ही अच्छी क्वालिटी है इसकी। तो बस यहाँ पे अब आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको पोछे को रिंस करना है इस तरह से, ये राउंड एंड राउंड मूव करेगा एंड then फिर आपको स्पिन कराना है। तो बस यहाँ पे ये स्पिन हो जाएगा। बहुत ही स्मूथली ग्लाइड कर रहा था, बहुत ही स्मूथली वर्क कर रहा था। I am very happy with this product also. मैंने इस ब्रांड के जो इस SpinMop को पहले भी यूज़ किया हुआ है, पर तब तो मैं वीडियोस नहीं बनाती थी, तो अभी मुझे लगा कि मैं इसका रिव्यू आप लोग के साथ ज़रूर शेयर करूं।
So friends, that's all for today's video. I hope कि वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। इसी तरह के और वीडियोस के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है, इन्फॉर्मेटिव लगा है, तो लाइक भी ज़रूर कर दीजिएगा और अपने फैमिली एंड फ्रेंड्स में ज़रूर शेयर कीजिएगा। I will be up with more such interesting and review videos. So till then, bye-bye and take a very good care of yourself, and please do consider subscribing my channel for more such interesting videos. आगे भी आपको और बहुत सारे रिव्यू और डेकोर वीडियोस भी देखने को मिलेंगे। Till the time, bye-bye and take a very good care of yourself.